Technical jugaad Hindi channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पे मैंने एक वायर पे टच किया फ्रेंड, तो कोई भी बीप नहीं आ रही है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि डायोड के अंदर कुछ वैल्यू आ रही है। अब इसको इसको टच कर रहा हूँ दोनों पॉइंट को, तो यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है, जबकि यहाँ पे value everyone welcome back my youtube channel technical jugaad Hindi में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड।
Hello मिलनी चाहिए।
मेरा नाम है राज और आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड मैं आपको soldering iron में होने वाली काफ़ी सारी प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूं फ्रेंड कि आप ऐसी प्रॉब्लम को कैसे रिपेयर कर सकते हो। जैसे कि फ्रेंड अगर आप भी soldering iron यूज कर रहे होगे तो आपके साथ भी कभी ना कभी ऐसी प्रॉब्लम आई होगी कि हम soldering iron को यूज कर रहे हैं फ्रेंड और अचानक से उसने हीट करना बंद कर दिया है, या फिर उसके अंदर अगर लाइट लगी होती है फ्रेंड तो लाइट नहीं जलती। तो ऐसे में ना हम काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार अब चेक क्या करें, इसके अंदर क्या ख़राब हो गया क्या नहीं है। क्योंकि भाई नॉर्मल सी बात है, अगर आपको उसके बारे में नहीं पता तो दिमाग में ऐसी बातें तो आएंगी कि यार क्या ख़राब हो गया इसके अंदर, अभी तो मैं मार्केट से लेके ही आया हूँ, ज़्यादा तो मैंने इसको यूज ही नहीं करा। तो आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड मैं वही चीज़ें आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाए soldering iron से लेके तो आप कैसे कैसे उसे चेक करोगे और अपनी प्रॉब्लम को रिपेयर करोगे। वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें फ्रेंड, तभी आपको अच्छे से समझ आने वाला है। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा फ्रेंड कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड मेरे पास दो soldering iron है, ठीक है, एक हमारे पास बिल्कुल नया है और एक ये हमारे पास ख़राब हो चुका है। तो अब देखिए अगर आपके पास भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आ गया है, soldering iron हीट नहीं हो रहा, तो सबसे पहले आप क्या चेक करोगे फ्रेंड, सबसे पहले आप उसकी ये जो वायर होती है इसको हमें चेक करना है कि कई बार क्या होता है कि ये वायर ना वैसे तो अंदर से ही ज़्यादातर डैमेज होती है, बाहर से भी चूहे वगैरह काट देते हैं या फिर कहीं से जली हुई दिखाई देती है, तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है इनके अंदर। तो सबसे पहले तो आपको वायर को ऐसे चेक कर लेना है, आंखों से पूरा ट्रेस कर लो। जैसे कि इसके अंदर क्या था कि यहाँ से ये वायर ख़राब हो गई थी, तो जिस भी कस्टमर का है, क्योंकि ये कस्टमर का आयरन था फ्रेंड, तो उन्होंने मेरे से दूसरा ले लिया, ये रिपेयर नहीं हो पाया। और क्यों नहीं हो पाया रिपेयर वो भी मैं आगे चल के आपको बताऊंगा क्या कारण है। तो यहाँ से उनको वायर ख़राब दिखाई दी फ्रेंड, तो यहाँ से उन्होंने कट करके इसे यहाँ से जॉइंट कर दिया। उसके बावजूद भी ये आयरन रिपेयर नहीं हुआ फ्रेंड, क्या कारण है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपने soldering iron में इस वायर को ही देख लेना है आंखों से, अगर आपको दिखाई दे कहीं से कट गई है, जल गई है, तो इस तरीके से चेक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने आयरन को खोलना है। अब कुछ आयरन तो ऐसे आते हैं फ्रेंड, जैसे कि ये हमारे पास एक आयरन है, इसके अंदर क्या है कि पेच सिस्टम नहीं दे रखा और इसके अंदर पेच लगा हुआ है। यहाँ पे पेच वाला सिस्टम दे रखा है, इसके अंदर पेच नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम इसको इस तरीके से खोल सकते हैं। आपके पास कोई भी पत्ती हो या कोई पैना पेचकस हो तो इस तरीके से आपको ऐसे ऊपर की तरफ उठा देना है और बड़े आराम से ये खुल जाता है। ये देखिए, इसको थोड़ी सी केबल को भी आप ऐसे करे जाएं थोड़ा सा आगे, नहीं तो वायर टूट सकती है। और ये देखिए खुल गया इस तरीके से, बड़े आराम से ये चीज़ें खुल गई। अब इसको भी मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड, वैसे तो इसके अंदर एक पेज गायब है, बाकी दो पेज लगे हैं, तीनों पेज लगे रहते हैं। अब आपके पास कौन सा आयरन है वो आप देख लेना। इस तरीके से हमें पेज को खोलना होता है। ये मैंने पेज को खोल दिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो soldering iron था यहाँ पे इस तरीके से खुल गया है और इसके अंदर और इसके अंदर सेम ही चीज़ होती है। इसके अंदर देखिए थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का है इससे, लेकिन ये भी बिल्कुल अच्छी क्वालिटी की नहीं है, लेकिन नॉर्मल है। तो यहाँ पे भी देखिए सेम चीज़ें हैं। यहाँ पे देखिए एक डायोड लगा हुआ है और इस soldering iron के अंदर भी डायोड लगा हुआ है। इसके अंदर एक चीज़ एक्स्ट्रा लगी है कि इसके अंदर लाइट जलती है। उस लाइट से कोई फर्क नहीं होता कि ये इसके अंदर जैसे प्लास्टिक व्हाइट कलर का है तो इसके अंदर दिखाई देती है कि लाइट हमारी यहाँ तक आ रही है। तो यहाँ पे एक एलईडी दे दी गई है फ्रेंड, जिससे हमें पता चल जाता है कि यहाँ पे पावर आ रही है। अब इसके अंदर देखिए फ्रेंड, सबसे पहले अगर आपका soldering iron काम ना कर रहा हो तो सबसे पहले ऊपर से तो हमने वायर को चेक कर लिया। तो अब आप क्या करोगे फ्रेंड, इस वायर को मल्टीमीटर से चेक करोगे। <coughs> तो इस तरीके से आपने चेक कर लिया। अब यहाँ पे आपको चेक करना होता है, जैसे आप इसको खोलोगे तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से वायर जुड़ी रहती है। यहाँ पे ये हमारा पूरा आगे का एलिमेंट है, यही हीट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप वायर को चेक कर लो कि कोई वायर वगैरह तो यहाँ से निकल तो नहीं गई है। तो यहाँ पे टोटल दो ही वायर रहती है, तो दोनों हमारी जुड़ी हुई है क्योंकि ये ठीक soldering iron है। अब इसके अंदर क्या है फ्रेंड कि इसकी एक वायर ऐसे अधिकतर 90% केस में मैंने देखा है फ्रेंड कि ये जो वायर है हमारी यहाँ से निकल जाती है, यहाँ से या तो टूट जाती है, निकल जाती है इस तरीके से, तो यहीं से प्रॉब्लम होती है। तो आप ये चीज़ देख लेना, अगर आपकी वायर यहाँ से टूट गई है या निकल गई है तो आप इसको किसी दूसरे soldering iron से या किसी दुकान पे जाके इसको सोल्ड करवा लो, ठीक है। ऐसे आप घुमा के रखोगे फ्रेंड तो ये फिर से निकल जाएगी। तो इससे अच्छा है कि आप किसी दुकान पे जाके ये काम करवा लें, थोड़ा सा मजबूती से हो जाएगा। और अगर आपकी वायर जुड़ी हुई है उसके बावजूद भी आपको लग रहा है कि सब कुछ ओके है यहाँ से, उसके बावजूद भी आपका ये गर्म नहीं हो रहा, तो आप क्या करोगे फ्रेंड, इस वायर को दोबारा से चेक करोगे। एक तो हमने वैसे ऊपर से चेक किया था, अब हम क्या करेंगे, इसको मल्टीमीटर से चेक करेंगे कि इसकी जो अंदर की दो वायर हैं ये कहीं से खराब या शॉर्ट तो नहीं होगी। कई बार इसके अंदर भी प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो चेकिंग कैसे करेंगे हम, वो चेकिंग करेंगे हम मल्टीमीटर से। ये तो ये देखिए फ्रेंड, ये है हमारा मल्टीमीटर। और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे सेट करेंगे, बजर मोड पे। तो ये देखिए ये हमारा बजर मोड है, इस पे हमें सेट करना है। आप कोई भी पतली मोटी लंबी कोई सी भी वायर चेक करते हो मल्टीमीटर से तो आपको बजर मोड पे ही चेक करना है फ्रेंड। इस तरीके से मैंने इसको बजर मोड पे सेट कर दिया और ये इसकी प्रोब है। अब इस प्रोब को हम ऐसे टच करके देख लेते हैं, ये काम कर रही है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। अब देखिए हम अपने इसकी आयरन की वायर को चेक करेंगे। अब देखिए इस तरीके से आपको चेक करना है। ये आप देख रहे हो फ्रेंड, यहाँ पे तीन पॉइंट है, तो ऊपर वाले को छोड़ दो, इसका कनेक्शन दे नहीं रखा होता, ये वैसे लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम इन दो पॉइंट पे चेक करेंगे। तो पहले हम किसी एक पॉइंट पे एक प्रोब को रखेंगे। मान लो मैंने यहाँ पे रख दिया एक पॉइंट पे, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो वायर आ रही है, अब इसमें से हमें तो नहीं पता कि इस पॉइंट पे है या इस पॉइंट, तो हम दोनों पे टच करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक वायर पे टच किया फ्रेंड, तो कोई भी बीप नहीं आ रही है। अब दूसरे पे टच करते हैं, ये दूसरी वाली, ये देख लो फ्रेंड, तो यहाँ पे बीप आ रही है। इसका मतलब क्या है फ्रेंड कि ये जो एक वायर है हमारी, ये बिल्कुल ओके है। अब हम क्या करेंगे, प्रोब को बदलेंगे। इस तरीके से प्रोब को बदला तो इस पे तो बीप आ रही थी इस पे रखने पे। अब ये जो दूसरी वायर है इसका कनेक्शन इस वाली वायर में है, तो इसको हम देखते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे भी बीप आ रही है। तो इस तरीके से आप मल्टीमीटर से क्लियर कर सकते हो कि ये जो हमारी वायर है ये कहीं से खराब है कि नहीं है। कई बार जैसे ऊपर से तो देखने में सही लगती है लेकिन अंदर से प्रॉब्लम होती है। तो इस तरीके से आप मल्टीमीटर से किसी भी वायर को चेक कर सकते हो, किसी भी डिवाइस की वायर को, ठीक। तो इस तरीके से फ्रेंड हमने वायर को चेक कर लिया मल्टीमीटर से। अब उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देखिए हम किसको चेक करते हैं। ये देखिए यहाँ पे उसके आगे ये एलईडी लगी है। तो एलईडी को तो सिंपली आप किसी भी बैटरी से चेक कर सकते हो, मोबाइल की बैटरी हो। तो ये जो एलईडी होती है इसके अंदर ये देखिए प्लस माइनस होता है इसके अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं फ्रेंड, इस एलईडी को आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ना एक आपको छोटी पत्ती दिखाई दे रही है इस साइड में और यहाँ पे एक बड़ी पत्ती दिखाई दे रही है। तो ये जो बड़ी पत्ती है फ्रेंड ये हमारा माइनस का है और ये जो छोटी पत्ती आपको दिखाई दे रही है ये हमारी प्लस की है। तो हम क्या करेंगे, प्लस वाली वायर को यहाँ पे लगाएंगे इस साइड में और एक वायर को यहाँ पे लगाएंगे। फ्रेंड इसको माइनस वाले को मैं टच कर रहा हूँ और टच करने पे देखिए ये जो एलईडी है ये हमारी काम नहीं कर रही है। इसका मतलब क्या है फ्रेंड कि ये एलईडी भी हमारी खराब हो चुकी है। तो इस तरीके से एलईडी को आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पे ना एक रेजिस्टेंस लगा होता है, ठीक है, तो इस वजह से ये जो एलईडी है हमारी काम करती है। तो ये भी खराब हो चुकी है और इसका रेजिस्टेंस भी जल चुका है, ये देखिए, और शायद इसी वजह से ये एलईडी भी हमारी खराब हो गई है। अब उसके आगे क्या है फ्रेंड, उसके आगे है ये डायोड। अब डायोड के अंदर फ्रेंड इसके अंदर एक तो सिल्वर पट्टी होती है एक साइड में और एक साइड में हमारा ब्लैक वाला पार्ट होता है। ये देखिए इसके अंदर मैं दिखाऊं, इसके अंदर साफ नहीं दिखाई दे रहा, इसके अंदर भी मिटा ही हुआ है। मैं एक आपको नया डायोड दिखाता हूँ।
देखिए इस टाइप से ये डायोड होता है। ये देखिए फ्रेंड, इस टाइप का ये डायोड लगा होता है इसके अंदर। अब देखिए यहाँ पे एक तरफ तो सिल्वर पट्टी होती है, दूसरा हिस्सा हमारा ब्लैक होता है। तो जो सिल्वर पट्टी होती है फ्रेंड वो हमारा डायोड का माइनस वाला हिस्सा होता है और जो ब्लैक वाला साइड है पीछे वाला वो हमारा प्लस होता है। तो यहाँ पे इसी तरीके से इसके कनेक्शन जोड़े होते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ तो ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए हमारा डायोड लगा है, इसमें हल्की हल्की आपको दिखाई भी दे रही होगी। ये देखिए सिल्वर पट्टी है हमारी, ये देख लो हल्की हल्की सिल्वर पट्टी आपको दिखाई दे रही है। ये हमारी इस साइड में है और ब्लैक वाला हिस्सा आगे की तरफ एलिमेंट की तरफ चला गया है। तो आपको डायोड को भी चेक करना है। अब डायोड को कैसे चेक करोगे फ्रेंड, डायोड को जब आप मल्टीमीटर से चेक करोगे तो आपको इसी मोड पे ही चेक करना है, बजर मोड पे ही। अब देखिए किस तरीके से हम चेक करेंगे कि ये हमारा डायोड सही है कि ख़राब है। तो इसको हम इस तरीके से लगाएंगे और यहाँ पे लगाएंगे तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि डायोड के अंदर कुछ वैल्यू आ रही है। अब इसको हम पलट देंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे हमें कुछ नहीं मिलना चाहिए। तो देखिए एक साइड तो डायोड को चेक करने पे वैल्यू मिलेगी और दूसरी साइड आप प्रोब को बदलोगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे वैल्यू आ रही है और यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आपको डायोड को चेक करना है। अगर दोनों साइड वैल्यू मिल रही है या बीप आ रही है फ्रेंड तो समझ जाना ये जो डायोड है आपका खराब हो चुका है। तो ये चीज़ें हमें समझ आ गई। अब हमें क्या देखना है फ्रेंड, अब हमें इस एलिमेंट को देखना है कि ये एलिमेंट हमारा ख़राब है या सही है। तो देखिए फ्रेंड इसको अब हम चेक करेंगे। तो एलिमेंट के अंदर फ्रेंड ये जो दो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं फ्रेंड, इस पे हमें प्रोब को रखना है। तो इस तरीके से हम रखेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे रखा और इसको यहाँ पे रखा। तो इस तरीके से जब मैं इसको टच कर रहा हूँ दोनों पॉइंट को, तो यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है, जबकि यहाँ पे वैल्यू मिलनी चाहिए। अगर आपका ये एलिमेंट ओके होता है फ्रेंड तो यहाँ पे आपको कुछ वैल्यू शो करता है। अब जबकि ये हमारे पास एक ठीक एलिमेंट है, ये देखिए ये soldering iron है, इसके एलिमेंट को हम चेक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड इसके अंदर क्या है, इसको थोड़ा मैं दूर दूर कर लूँ। ये देखिए इसको मैंने यहाँ पे टच करा और इसको यहाँ पे टच करा, तो आप देख सकते हो मल्टीमीटर के अंदर हमें कुछ वैल्यू मिल रही है। ठीक है, मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देखो फ्रेंड, यहाँ पे आपको कुछ वैल्यू शो कर रही है। अब ये वैल्यू कितनी भी हो सकती है फ्रेंड, क्योंकि सभी जो हमारे soldering iron आते हैं उसके अंदर अलग अलग वैल्यू आती है, लेकिन कुल मिला के आपको एक वैल्यू मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे वैल्यू मिल रही है, इसका मतलब क्या है फ्रेंड, इसका एलिमेंट ओके है और इसका एलिमेंट हमारा खराब हो गया है, और इसी वजह से फ्रेंड ये जो soldering iron हमारा रिपेयर नहीं हो पाया है। मार्केट में ये पूरा एलिमेंट मिलता है, ये तो बिट तो अलग हो ही जाती है, चिपक गई है, ये निकाल के मैं दिखा दूँ, ये तो अलग से मिलती है, ये एलिमेंट होता है हमारा। और ये आप देख सकते हो किस तरीके से हो गया है, ये इसके अंदर खड्डा सा हो गया और ऐसे मसाला सा निकल रहा है इसके अंदर, देखिए रेत सा, ठीक है। तो ये जो सस्ते वाले एलिमेंट होते हैं ना, इनकी ऐसे ही कंडीशन होती है और ये हमारा पूरा ख़राब हो चुका है। तो इस तरीके से आपको एलिमेंट को चेक करना है। एलिमेंट के अंदर आपको वैल्यू मिलनी चाहिए, वायर आपको चेक करना मैंने बता दिया, दोनों पे बीप मिलनी चाहिए और बीप मोड पे ही आप डायोड को चेक करोगे। एलईडी को आपको किसी भी मोबाइल बैटरी से चेक कर लेना है, अगर एलईडी नहीं है तो उसको आपको छोड़ देना है। इस तरीके से सिंपली आपको डायोड को चेक करना है, एलिमेंट को चेक करना है और वायर को चेक करना है, और इसके अंदर कुछ होता नहीं है। अब, अब ये जो एलिमेंट है फ्रेंड, ये मार्केट में मिलते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से कोई भी फ़ायदा नहीं है उन एलिमेंट को लाके, क्योंकि वो भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो मैं तो फ्रेंड एक बार लाया था दस पीस और उसके अंदर से नौ पीस तो ख़राब निकले और एक पीस बचा था, वो भी अच्छे से सेटिंग नहीं हो पाई, तो मुझे तो मज़ा नहीं आया। तो इससे अच्छा तो यही है कि आप किसी अच्छी कंपनी का soldering iron खरीद लो फ्रेंड, अगर आपको लंबे टाइम तक काम करना है। और इन soldering iron का तो कुछ कहा नहीं जा सकता, चलने को छः महीने भी चले और नहीं चलना हो तो दो चार दिन भी ना चले, या फिर हो सकता है उसी टाइम ही खराब निकल जाए। इस तरीके से फ्रेंड आपको सब कुछ चेक करना है। अब कुछ soldering iron के अंदर ये भी रहता है कि उनका soldering iron काम भी सही कर रहा है, हीट भी हो रहा है, लेकिन कम हीट हो रहा है। तो कम हीट होने के भी फ्रेंड एलिमेंट से ही प्रॉब्लम आती है। कई बार ये एलिमेंट हमारा ना आधा ही काम करता है, ठीक से काम नहीं करता, तो उस वजह से भी प्रॉब्लम आती है। और कई बार फ्रेंड हमारे घर पे जो वोल्टेज है वो कम आती है, तो कम आने की वजह से क्या है, जब वो अपने Solder Wire को ऐसे पिघलाते हैं फ्रेंड, इसके अंदर ऐसे पिघलाते हैं, तो फिर वो soldering iron जल्दी से पिघलता नहीं है। फिर कुछ लोग सोचते हैं कि यार पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, soldering iron में है या उसमें है। तो आप जब भी अपना soldering iron यूज करें तो घर की वोल्टेज को चेक कर लें फ्रेंड कि घर पे वोल्टेज फुल है कि नहीं है। कम वोल्टेज पे soldering iron काम नहीं करते, ठीक से करते हैं, लेकिन वही है कि हल्का हल्का आपका soldering iron ऐसे थोड़ी देर लगा के रखोगे तब जाके वो पिघलेगा, और फिर जहाँ पे सोल्डरिंग करोगे वहाँ पे वो सही से पिघलता नहीं है और पकड़ता नहीं है जब भी आप वायर को जोड़ते हो। तो ये प्रॉब्लम रहती है। अगर कम हीट हो रहा है फ्रेंड तो ज़्यादातर लाइट की प्रॉब्लम रहती है। और जैसे कि अगर आपका soldering iron ख़राब होता है तो अधिकतर केस में क्या होता है, यहाँ से वायर हमारी ख़राब होती है, नहीं तो फिर हमारा ये एलिमेंट भी कई बार ख़राब हो जाता है। तो ऐसी प्रॉब्लम आती रहती हैं। तो हमारी इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है, सुझाव है, कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हो या फिर आप कुछ मुझे बताना चाहते हो फ्रेंड, तो ज़रूर कमेंट करें। आशा करता हूँ फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और घंटे के बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें फ्रेंड, ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए Topic साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।